इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं, HDFC बैंक के बारे में overall हमने आज निफ्टी बैंक में एक शांदार तेजी दिखी, हालांकि वो सस्ते नहीं रहा, again जो है, जहां निफ्टी बैंक निफ्टी मोर देन एक दशमलव दो शून्य प्रतिशत के उपर ट्रेड हो रहा था वही देखेंगे, तो इस समय लगभग शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत के अपडेट में ये स्टॉक ट्रेड होते हुए दिख रहा है, HDFC बैंक को देखेंगे तो एक सार डाउन दिन के बाद रिजल्ट के एक्सपेक्टेड नहीं होने के बाद इस स्टॉक में एक का कन्फरमेशन है कि बैंक निफ्टी में एक शांदार तेजी दिखेगी और बैंक निफ्टी 49,000-40,000 तक के लेवल को भी दिखने वाला है, Overall, HDFC बैंक के साथ ही हमने आपको रिकमेंट किया था कि इस समय बैंकिंग सेक्टर के दो स्ट्रॉंग शेर, एक इंडिसंट बैंक और दूसरा बंधन बैंक तो क्या आपने दोनों बैंक में कुछ भी ट्रेड लिया, Option या कैश में तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताए, HDFC बैंक में आप देखेंगे की दो जो हल देख रहा है, Short-Tum, Short-Tum, Medium-Tum के लिए 26 मई का Option डाटा को आप निकाल लेंगे तो पाएंगे की Maximum जो Call राइट हुआ है वो 1400 का Call हुआ है, उसके बाद का जो राइटिंग है वो 1500 के Call पे है और पुट के साइट देखेंगे तो 1300 यानी 1300 का स्पोर्ट स्पोर्ट स्ट्रोंगली है, 1300 के पुट की डाइटिंग हुई है, लेकिन जी इस प्रकार से Call के राइटिंग जिसने मैक्सिमम है उतना Food के साइट नहीं है तो थोड़ा बहुत Consolidation ये Stock देख सकता है, पोटफोलियों के लिए अगर Investment करना चाहते हैं तो शुरली इन्वेस्ट करें, सो टंग गोली से Stock को इगनो करें, 14-100 के उपर का Closing मिले तो एक Momentum Training Stock के अंदर मिल सकता है और Momentum Training के लिए आप बंधन बैंक और Innocent Bank त्योरी देख सके,